हेलो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे के प्लंबी के काम में हमें क्या-क्या सावधानिया बरतनी चाहिए देखिए दोस्तों यह हमारा ने प्लंबी का काम किया है यहां पर यह हमारी है मेन क्योंकि मोटर से सिद्धा पाणि आएगा यह हमारा हो गया गीजर का पॉइंट यह हमारा शावर के लिए है जो कि उपर जाएगा मिक्सर लगएगा यहां पर यह उपर हमारा शावर हो गया क्योंकि दोस्तों यहां से हमें गीजर का पाईप उठाया है और यह हमारा गीजर का पॉइंट उपर चला गया कि यहes एक गिजर का पईंड है और ही धाफ में पानी बाला पाइंड जो कि डॉरेक्ट पानी आएगा और यही से हमें उठाके अहेक हम उन्सा पीक है ना है कि यही से हम ने उठा लिया इसे दिया यह तो हिंड के लिए कि यहां स्किड का आएगा है तो यह अब वाष्पिशं काएगा है तो यहाँ पर हमारी सीड लेगी को देखिए हमने सभी पाइप इंची के डाले है इंची के पाइप से पानी का फ्लोग अच्छा रहता है यहीं से गीजर का पॉइंट उठाकर रसोई में भी देना है तो देखिए यह गीजर का पॉइंट यहाई से हमने उठा लिया यह तीन पाइप गए हैं एक गीजर का जोगी पॉनी का पाइप है एक मोटर का ड्रेक्ट पाणी आएगा एक टैंकी का पाणी जाने लिए यह गजर का कुछ यह यह का टेंगी का। और यह है मोटर का जो इसा डॉइक प्उइंट आएगा इसी में फृल्टर का पॉइंट आएगा averaging अब the filter का इसीदा इसमें लगा जाएगा घ्ला गाल राइब दो दोस्तो ध्यान रखेगा जब भी आप प्लंबिंग का काम करवाई तो किसी अच्छे करवाएं कि प्लंबिंग का काम घर में सबसे हैं महत्वभण होता हैं कि इसमें एक भी जोड अगर लीक रहा जा एद तो आपका पूरा घर हराब हो सकता है इसलिए प्लंबी कि जब भी काम करवाएं किसी अच्छे प्लंबर से ही करवाएं और देख लें कि प्लंबर वो काबिल है या नहीं तो देखें दोस्तों यह हमारे प्लंबर तक कितना वधिया अच्छा काम किया इसने लगागे पॉइंट पिल्कुल एकदम सीधे एक बांद कर जाता है जैसे पाइब बिल्कुल हिलेगा नहीं है यसी इसने जीजर के पाइब भी बिल्कुल बांद के गया है यह देखिए बहुत अच्छे तरीके से बांद के गया है यह सारा पाइप उसने अच्छे तरीके से बांद के गया है देखिए दोस्तों तो दोस्तों अगर हमारी जानकर यह आपको अच्छी लगे तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब केज़ेगा और हाँ एक लाइक जुरूर कीज़ेगा क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है आगे वीडियो बनाने के लिए